Hello, good evening to all. Welcome back to my YouTube channel. My name is Vatika Singh और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि how to make biology lesson plan. यहाँ पे हमारा टॉपिक है उर्वरक व रोगाणुनाशक। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपसे कुछ कहना चाहेंगे कि अगर आप पहली बार हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही आप बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिए ताकि हम जब भी अपना नया वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन, उसकी अपडेट आपको जल्द मिल जाएगी, जिससे कि आप हमारा किसी भी वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। BIOLOGY LESSON PLAN बनाने के लिए आपको बीचों बीच सेंटर में आपको इस तरह से लिखना होता है पाठ योजना। इसे हम हेडिंग या टैग लाइन कहते हैं। यह बिल्कुल ही बीचों बीच सेंटर में बोल्ड में और इसे बहुत ही सुंदर ढंग से लिखना होता है। आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि पाठ योजना संख्या 14, इसका मतलब यह है कि यह आपका चौदहवां पाठ योजना है। उसके बाद आप लिखते हो विद्यालय का नाम। आप जिस भी विद्यालय से अपना B Ed B T C D L A कर रहे होते हैं उस विद्यालय का आपको यहाँ पे नाम लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हो दिनांक। जिस डेट को आप अपनी पाठ योजना बनाते हो उस डेट को आपको यहाँ पे दिनांक में लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हो विषय। आप जिस विषय के बारे में पाठ योजना बनाते हो उस विषय को आपको विषय में लिखना होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने विषय में BIOLOGY लिखा है, यानी कि हम BIOLOGY विषय के बारे में पाठ योजना बना रहे हैं। उसके बाद आप लिखते हो चक्र। यहाँ पे हमने चक्र में फर्स्ट लिखा है। बच्चों को पढ़ाने के दौरान आप बच्चों को पढ़ाने के दौरान आपका जो भी पीरियड होता है उसी पीरियड को आपको चक्र में लिखना होता है। जैसे कि हमने यहाँ पे पीरियड में फर्स्ट, फर्स्ट लिखा हुआ है, यानी कि बच्चों के पढ़ाने का पीरियड हमारा फर्स्ट है, इसलिए हमने पीरियड में इसलिए हमने चक्र में फर्स्ट को लिखा हुआ है। उसके बाद आप लिखते हो कक्षा। आप जिस भी कक्षा के लिए पाठ योजना बनाते हो उस कक्षा को आपको कक्षा में लिखना होता है। हम एट्थ क्लास के लिए पाठ योजना बना रहे हैं, इसलिए हमने कक्षा में एट्थ को लिखा हुआ है। उसके बाद आप लिखते हो अवधि। पाठ योजना बनाने के दौरान जो भी समय ड्यूरेशन आपको अपने अध्यापक टीचर के द्वारा पाठ योजना बनाने के लिए जो भी समय दिया जाता है उसी समय को, उसी टाइम को आपको अवधि में लिखना होता है। जैसे कि इस पाठ योजना बनाने, इस पाठ योजना को बनाने के लिए हमारे टीचर, हमारे मैम के द्वारा हमें थर्टी सिक्स मिनट मिला था, इसलिए हमने अवधि में थर्टी सिक्स मिनट लिखा हुआ है। उसके बाद आप लिखते हो प्रकरण। प्रकरण यहाँ पे हमारा उर्वरक व रोगाणु नाशक है, इसलिए हमने प्रकरण में उर्वरक व रोगाणु नाशक लिखा हुआ है। प्रकरण जो होता है वह पाठ का नाम ही होता है। इसको बिल्कुल ही बीचों बीच सेंटर में बोल्ड में और इसे बहुत ही सुंदर ढंग से लिखना होता है। उसके बाद आप एक ऐसी सीधी लाइन खींच देते हैं जिसे हम विषय का इंडेक्स और ब्लैक बोर्ड एंट्री भी कहते हैं। इस विषय के इंडेक्स में, इस ब्लैक बोर्ड एंट्री में हमने आपको संक्षिप्त में सारी जानकारियाँ दे दी हैं। उसके बाद आप लिखते हो सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य, पहले तो मैं आपको बता दूं कि यह सामान्य उद्देश्य क्या होता है। बच्चों को बच्चों को जो विषय आप पढ़ाते हैं उससे बच्चा क्या सीख रहा है, जो विषय आप बच्चों को पढ़ा रहे हो उससे बच्चा क्या सीख रहा है, उसे ही हम सामान्य उद्देश्य कहते हैं। सामान्य उद्देश्य में हम अपने विषय से रिलेटेड पाँच छः सात आठ पॉइंट्स अपने विषय के बारे में हम लिखते हैं। और एक इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको यहाँ पे दे दूँ कि जो जैसे कि आप BIOLOGY की बीस पाठ्य योजना बना रहे हैं तो आप BIOLOGY की बीसों पाठ्य योजना में यही सामान्य उद्देश्य आप बार बार वहाँ पे लिख सकते हैं। सामान्य उद्देश्य में यहाँ पे हमारा सामान्य उद्देश्य में हमारे यहाँ पहला पॉइंट सामान्य उद्देश्य में है छात्रों में विज्ञान विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना। दूसरा पॉइंट हमारे यहाँ पे है छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न करना। तीसरा पॉइंट हमारे यहाँ पे है छात्रों को सामान्य वैज्ञानिक सिद्धांतों से अवगत कराना। चौथा पॉइंट हमारे यहाँ पे है छात्रों की मानसिक शक्तियों का विकास करना। उसके बाद आप लिखते हो विशिष्ट उद्देश्य। तो पहले मैं आपको बता दूं कि ये विशिष्ट उद्देश्य क्या होते हैं। जो आप जो पाठ आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं उससे बच्चा क्या सीख रहा है उसे ही हम विशिष्ट उद्देश्य कहते हैं। विशिष्ट उद्देश्य हमारे तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है हमारा ज्ञानात्मक उद्देश्य, दूसरा होता है हमारा बोधात्मक उद्देश्य और तीसरा हमारा हो जाता है कौशलात्मक उद्देश्य। इन तीनों उद्देश्यों में लगभग आपको दो दो पॉइंट्स लिखने होते हैं। तो यहाँ पे हमारा ज्ञानात्मक उद्देश्य में हमारा पहला पॉइंट्स है छात्रों को उर्वरकों के विषय में बताना। दूसरा पॉइंट्स हमारा है छात्रों के समझ रोगाणुनाशक को व्यक्त करना। बोधात्मक उद्देश्य में हमारा यहाँ पे पहला पॉइंट्स है बोधात्मक उद्देश्य में छात्रों को खाद के विषय में बताना। दूसरा पॉइंट्स हमारा बोधात्मक उद्देश्य में है छात्रों को रोगाणु नाशक की उपयोगिता से अवगत कराना। कौशलात्मक उद्देश्य में हमारा यहाँ पहला पॉइंट्स है छात्र उर्वरक व रोगाणु नाशक के विषय में ज्ञान अर्जित कर पाएंगे। दूसरा पॉइंट्स हमारा यहाँ पे है छात्र व्याख्या करने का गुण सीखेंगे। उसके बाद आप लिखते हो सामान सहायक सामग्री। तो पहले मैं आपको बता दूं कि यह सहायक सामग्री क्या होती है। बच्चों को पढ़ाते समय बच्चों को कोई भी टॉपिक समझाने के लिए आप ब्लैक बोर्ड पे जिन सामग्री का यूज करके बच्चों को वह टॉपिक समझाते हैं उसी सहायक सामग्री को हम उसी सामग्री को हम सहायक सामग्री कहते हैं। सहायक सामग्री के रूप में आप लिख सकते हो चाक, डस्टर, संकेतक, कक्ष कक्षोपयोगी सामग्री आदि। उसके बाद आप लिखते हो पूर्व ज्ञान। तो पहले मैं आपको बता दूं कि यह पूर्व ज्ञान क्या होता है। यह जो पूर्व ज्ञान होता है यह लगभग सभी का एक समान होता है, बस यहाँ पे क्या क्या होता है कि पाठ का नाम चेंज कर दिया जाता है। पूर्व ज्ञान के रूप में आप लिख सकते हैं छात्र उर्वरक व रोगाणुनाशक के विषय में सामान्य जानकारी रखते हैं। उसके बाद आप बच्चों से प्रस्तावना प्रश्न करते हैं, जिसके लिए आप तीन कॉलम बनाते हैं। पहला कॉलम तो आप बनाते हैं क्रम संख्या का कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को लिखते हो। दूसरा कॉलम जो है कि आप बनाते हो छात्राध्यापकीय क्रियाओं कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से प्रश्न पूछते हो। तीसरा और लास्ट कॉलम जो है कि आप बनाते हो छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम, जिसमें कि छात्र आपके पूछे गए क्वेश्चन के आंसर को देते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन छात्रों से है, बच्चों हमें सांस लेने हेतु वायु व फल कहाँ से प्राप्त होता है? तो छात्र आंसर देते हैं, हमें सांस लेने के लिए वायु व फल आदि हमें पेड़ पौधों से प्राप्त होता है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, पेड़ पौधों की वृद्धि हेतु क्या क्या आवश्यक है? तो छात्र आंसर देते हैं, पेड़ पौधों की वृद्धि हेतु प्रकाश, पानी, मिट्टी, खाद व उर्वरक आदि आवश्यक है। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, उर्वरकों से पौधों को क्या प्राप्त होता है? तो छात्र आंसर देते हैं, उर्वरकों से पौधों को पोषक तत्व प्राप्त होता है। चौथा क्वेश्चन हमारा यहाँ पे छात्रों से है, कौन कौन से प्रमुख उर्वरक पौधों को उर्वरकता व पोषकता प्रदान करते हैं? छात्र आंसर देते हैं समस्यात्मक। इसका मतलब यह है कि चौथे क्वेश्चन का आंसर छात्रों को नहीं पता है। कौन कौन से मुख्य उर्वरक पौधों को उर्वरक उर्वरकता व पोषकता प्रदान करते हैं, इसके बारे बारे में छात्रों को कोई नॉलेज, कोई जानकारी नहीं है। आप लिखते हो उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन में आप लिख सकते हो, बच्चों आज हम उर्वरक व रोगाणु नाशक के विषय में अध्ययन करेंगे। उसके बाद आप लिखते हो प्रस्तुतिकरण। यहाँ पे प्रस्तुतिकरण में कुछ भी नहीं लिखा है, लेकिन आप यहाँ पे लिख सकते हो अध्ययन अध्यापन की दृष्टि से पाठ को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, ऐसा आप यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद हम व्याख्या करते हैं। व्याख्या करने के लिए हम चार कॉलम बनाएंगे। पहला कॉलम तो हम बनाएंगे शिक्षण बिंदु का कॉलम, जिसमें कि हम लिखेंगे उर्वरक व खाद की आवश्यकता। दूसरा कॉलम हम बनाएंगे छात्राध्यापिका क्रियाओं का कॉलम, जिसमें कि हम व्याख्या करेंगे। और तीसरा कॉलम हम बनाएंगे छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम, हम जिसमें लिखेंगे छात्र ध्यानपूर्वक व्याख्या को सुनेंगे। इसमें हम ये भी लिख सकते हैं छात्र छात्रा अनुक्रिया के कॉलम में सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे। लास्ट कॉलम हम बनाएंगे श्यामपट्ट कार्य का कॉलम, जिसमें कि हम मुख्य मुख्य पॉइंट्स को लिखेंगे। तो अब हम व्याख्या करते हैं। पेड़ पौधों की उचित वृद्धि हो उसके लिए खाद की आवश्यकता होती है। पेड़ पौधों की वृद्धि हेतु मुख्य पोषक तत्व नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम होते हैं। इनमें से अधिकांश तत्व इन्हें मिट्टी से प्राप्त होते हैं।
एक ही ज़मीन पर बार बार फसल उगाने से मिट्टी में इन पोषक तत्वों की कमी होती रहती है। इसके लिए आवश्यक है कि भूमि जोत कर छोड़ देंगे ताकि पर्यावरण स्वयं पूर्ति कर दे। दूसरा पॉइंट्स है, फसल चक्र के नियमों का पालन किया जाए। तीसरा पॉइंट्स है, भूमि के उर्वरकों की कमी के पूर्ति हेतु रासायनिक खादों का प्रयोग किया जाता है, इन्हें उर्वरक कहते हैं। भारत के प्रमुख उर्वरक कारखाने निम्नलिखित हैं। उत्तर प्रदेश, कानपुर, इलाहाबाद, फूलपुर, बिहार, सिंदरी, पंजाब, नागल, गुजरात, कलोल, कांदरा। कुछ प्रमुख उर्वरक urea, Sora, single, superphosphate, mixed, NPK, DAP आदि। व्याख्या करने के बाद आप श्यामपट्ट कार्य में मुख्य पॉइंट्स के रूप में आप पहला पॉइंट्स लिख सकते हैं श्यामपट्ट कार्य में मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी को पूरा करने के लिए खाद और उर्वरकों का प्रयोग किया जाता है। दूसरा पॉइंट्स आप लिख सकते हैं श्यामपट्ट कार्य में फसल की अच्छी वृद्धि के लिए खरपतवार नियंत्रण भी नियंत्रण भी आवश्यक है। तीसरा पॉइंट्स आप लिख सकते हैं श्यामपट्ट कार्य में खरपतवार को कुछ रसायनों द्वारा नष्ट किया जाता है, जैसे टू फोर डी तथा मेटाक्लोर। व्याख्या करने के बाद आप छात्रों से बोध प्रश्न करते हैं, जिसके लिए आप तीन कॉलम बनाएँगे। पहला कॉलम तो आप बनाएँगे बोध प्रश्न का कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को लिखोगे। दूसरा कॉलम जो है कि आप बनाओगे छात्राध्यापिका क्रियाओं का कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से प्रश्न पूछोगे। तीसरा कॉलम जो है कि आप बनाओगे छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम, जिसमें कि छात्र आपके पूछे गए क्वेश्चन के आंसर को देंगे। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन छात्रों से है, पेड़ पौधों की वृद्धि हेतु प्रमुख पोषक तत्व कौन कौन से होते हैं? तो छात्र आंसर देते हैं, पेड़ पौधों की वृद्धि हेतु प्रमुख पोषक तत्व नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम आदि हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा यहाँ पे छात्रों से है, कुछ प्रमुख उर्वरकों के नाम बताइए। तो छात्र आंसर देते हैं, उर्वरक यूरिया, सोरा, डीडीटी, डीएपी आदि।
उसके बाद आप फिर से व्याख्या करते हैं, जिसके लिए फिर से आप वही सब सारी प्रोसेस को दोहराते हैं। व्याख्या करने के लिए आप चार कॉलम बनाएंगे। पहला कॉलम आप बनाएंगे शिक्षण बिंदु का कॉलम, जिसमें कि आप लिखेंगे कीटनाशक के रूप में डीडीटी का प्रभाव। दूसरा कॉलम जो है कि आप छात्रा अध्यापिका क्रियाओं कॉलम बनाएंगे, जिसमें कि आप व्याख्या करेंगे। तीसरा कॉलम आप छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम बनाएंगे, जिसमें कि आप लिखेंगे सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक व्याख्या को सुनेंगे। आप छात्र छात्रा अनुक्रिया कॉलम में ऐसा भी लिख सकते हैं कि सभी स्टूडेंट ध्यानपूर्वक व्याख्या को सुनेंगे। लास्ट कॉलम जो है कि आप श्यामपट्ट कार्य का कॉलम बनाएंगे, जिसमें कि आप मुख्य मुख्य पॉइंट्स को लिखेंगे। तो अब हम व्याख्या करते हैं। डीडीटी पाउडर का छिड़काव प्रायः पौधों को कीड़े इत्यादि से बचाने बचाव हेतु किया जाता है। डीडीटी का पाउडर डीडीटी का पाउडर के रूप में पौधों में डाला जाता है। यह प्रक्रिया इस प्रकार से डीडीटी का पौधों पर छिड़काव डीडीटी का पौधों पर छिड़काव, मृत कीट, वर्षा जल, मृत कीट, पत्तियों का भोजन, वर्षा जल द्वारा यह नदियों तक पहुंचता है। पत्तियों का भोजन से डीडीटी जहर से पत्तियों का मरना, बड़ी मछली द्वारा छोटी को निगलना, मनुष्य या अन्य जीव जंतु द्वारा पक्षियों का भक्षण, मनुष्य द्वारा उन मछलियों का भक्षण, मनुष्य में डीडीटी पाउडर का जाना, अनाजों व फसलों को बीमारियों तथा कीट कीटनाश कीटनाशकों से बचाव हेतु डीडीटी, बीएससी तथा तथा मैथल आदि का उपयोग किया जाता है, जो कि हानिकारक होता है। अतः इनका प्रयोग ज़्यादा मात्रा में नहीं किया जाना चाहिए। व्याख्या करने के बाद आप श्यामपट्ट कार्य में मुख्य पॉइंट्स के रूप में आप पहला पॉइंट श्यामपट्ट कार्य में लिख सकते हैं, पौधों में प्रयुक्त किए जाने वाले कीटनाशकों का हा हानिकारक प्रभाव भी होता है, क्योंकि ये वर्षा के जल में बहकर नदियों में चला जाता है। बाद में यही जल पानी के द्वारा तथा यही जल पानी के द्वारा तथा पानी के जीवों, मछलियों, केकड़ों आदि द्वारा मानव के शरीर में आकर हानिकारक प्रभाव उत्पन्न करते हैं।
व्याख्या करने के बाद आप छात्रों से बोध प्रश्न करते हो, जिसके लिए आप तीन कॉलम बनाओगे। पहला कॉलम तो आप बनाओगे बोध प्रश्न का कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को लिखते हो। दूसरा कॉलम जो है कि आप छात्राध्यापक क्रियाओं कॉलम बनाओगे, जिसमें कि आप छात्रों से प्रश्न पूछोगे। तीसरा और लास्ट कॉलम आप छात्र छात्रा अनुक्रिया कॉलम बनाओगे, जिसमें कि छात्र आपके पूछे गए क्वेश्चन के आंसर को देंगे। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन हमारा छात्रों से है, डीडीटी पाउडर पाउडर नदियों तक कैसे पहुँचता है? तो छात्र आंसर देते हैं, डीडीटी पाउडर वर्षा के जल द्वारा नदियों तक पहुँचता है। दूसरा क्वेश्चन हमारा यहाँ पे छात्रों से है, कुछ प्रमुख कीटनाशकों के नाम बताइए। तो छात्र आंसर देते हैं, डीडीटी, बीएचसी, मैथ मैथिल आदि प्रमुख कीटनाशक हैं। उसके बाद आप छात्रों को गृह कार्य देते हो। गृह कार्य के रूप में आप छात्रों को देते दे सकते हो, बच्चों आप सब डीडीटी के दुष्प्रभावों पर चार्ट बनाकर लाएंगे। इस तरह से आप छात्रों को गृह कार्य दे सकते हो। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो आप हमारे वीडियो को कमेंट करके बताइए कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, और आप हमारे वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। और इस पाठ योजना की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, वहाँ पे हमने आपको ब्लॉगर लिंक, ट्विटर लिंक और ड्राइव लिंक दे रखी है। तीनों लिंकों में लिंकों को आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। पाठ योजना के दौरान अगर कोई भी दिक्कत, कोई भी क्वेश्चन आपसे मुझ आपको को, कोई भी क्वेश्चन मुझसे पुटअप करना हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं आपके क्वेश्चन का आंसर वहाँ पे दूंगी। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। साथ ही साथ आप बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए ताकि मैं जब भी अपना नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन, उसकी अपडेट आपको जल्द ही मिल जाए, जिससे कि हमारा कोई भी वीडियो आपसे मिस न हो पाए। And like and I am telling you, please like and share this videos and subscribe my channel Vatika Singh and don't forget to put on the notification bell so that you don't miss the upcoming videos. तो हम आपसे फिर से मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ।